हेलो दोस्तों, आज की इस video में मैं आप logon ko बताने वाला हूं Vivo Y30 mobile में flash light notification setting को इनेबल कैसे किया जाता है और इससे इनेबल करने से होगा क्या। दोस्तों अगर आप ये सेटिंग इनेबल कर देते हो तो दोस्तों किसी की भी कॉल आएगी तो दोस्तों बार बार flash light blink करेगी, तो इससे आप लोगों को दोस्तों पता चल जाएगा किसी की कॉल आ रही है। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को मैं बताता हूं कि कैसे सेटिंग को इनेबल किया जाएगा Vivo Y30 mobile में। तो दोस्तों सेटिंग आप लोगों को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन होने के बाद स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए flash light notifications का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा आप लोगों के सामने। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए इनकमिंग कॉल्स लिखा हुआ है और उसके सामने दोस्तों ये टिक बना है। तो दोस्तों इस टिक को आप लोगों को इनेबल कर देना है। जैसे ही इनेबल करोगे उसके बाद दोस्तों किसी की भी कॉल आएगी दोस्तों तुरंत flash light बार बार ब्लिंक करेगी। अगर आप चाहते हो कि किसी का एसएमएस आए तो भी flash light जले, तो दोस्तों एसएमएस वाले टिक को आप इनेबल कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप जो है दूसरे मोबाइल से अपने मोबाइल में कॉल मिलाइए और अगर flash light blink करने लगती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करता हूँ video आप लोगों को पसंद आया होगा। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में एक नए topic के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।